अनियंत्रित होकर ओटो पल्टा, आधा दर्जन लोग घायल, पद्धी कोना ग्राम की घटना, पुलिस जाच में जुटी, मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के आधिवासी बाहुलिय विकास खन घंसोर के अंतरगत आने वाले पद्धी कोना के समीप एक सड़क हादसा हो गया जहां अनियंत्रित होकर ओटो वाहन पलट गया, इस हादसे आधा दर्जन लोग घायल हो गए, घटना की जानकारी प्रत्यक्ष दर्शियों ने घंसोर पुलिस और 108 वाहन में दी, जहां एम्बुलेंस की मदद से घायलों को सामुदाइक स्वास्थे केंद घंसोर में भरत एक किस्थिती को देखते हुए डॉक्टर ने उसे मेडिकल कॉलेज जबलपुर रेफ़ कर दिया है, वही सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस द्वारा जाच की जा रही है, और यह पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है कि हादसा कैसे हुआ, बताया जा रहा ह कि आटो में सवार होकर लोग कैदारपुर बजार जा रहे थे, और पद्दी कोना के समीब हादसे का शिकार हो गए, घायलों में देव सिंग मरकाम, राम सिंग मसराम, रमो बाई, मनीशा वरकडे, निखिल उइके के नाम शामिल है